ठीक है, अब शुरू होगी। हेलो दोस्तों, Eklavya Study Point में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप और आज हम देखेंगे हिस्ट्री। क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री है और हम हिंदी में पढ़ेंगे सब कुछ। चैप्टर जो है, चैप्टर हमारा ट्वेल्थ है, औपनिवेशिक शहर। दो पार्ट पहले ही बन चुके हैं और ये पार्ट इसका थर्ड है, तो थर्ड पार्ट में देखते हैं। और मैं आप मैं लाया हूँ इसे आपके सामने, सत्येंद्र प्रताप नाम है मेरा। और अब शुरू करते हैं आज का हम अपना वीडियो। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारा एक टॉपिक था, वो था पहला हिल स्टेशन। अगर आप बुक देखेंगे एनसीईआरटी तो वहाँ पे हिल स्टेशन के बारे में कुछ लिखा है। तो यहाँ से दोस्तों क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में, क्योंकि देखो इस, इस चैप्टर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बता देता हूँ मैं। जैसे कि ब्लैक टाउन वाइट टाउन है, ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है। उसके बाद क्या था कि इसमें से, अ, औपनिवेशिक नगर वगैरह, ये मुंबई और ये कोलकाता वगैरह, इनके बारे में आ जाते थे क्वेश्चन। और हिल स्टेशन के बारे में आ जाते हैं, जनगणना के बारे में आ जाते हैं, और डॉक्यूमेंट को क्यों संभाल के रखा जाता था, अभिलेखों दस्तावेजों को, ये क्वेश्चन आ जाता है। तो ये सारे क्वेश्चन आते रहते हैं इस चैप्टर से। तो हिल स्टेशन के बारे में पढ़ लेते हैं, जनगणना वगैरह के बारे में हम इससे पहले वाले पार्ट में पढ़ चुके हैं। तो हिल स्टेशन देखो क्या था, आपको पता ही होगा हिल स्टेशन क्या होते हैं। इसको बोलते हैं परे, परे, अ, पर्वतीय क्षेत्र। पर्वतीय क्षेत्र जो थे जहाँ पे पेड़, अ, पर, पर्वत वगैरह होते थे, पहाड़ वगैरह होते थे। तो हिल स्टेशनों की स्थापना और बसावट का संबंध भी क्या है, ये देखो संबंध में थोड़ी सी कटिंग हो गई थी, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ काट के। संबंध के संबंध, इनका जो संबंध है वो ब्रिटिश सेना की ज़रूरतों के अकॉर्डिंग है कि ये जो हिल स्टेशन जो बनाए गए थे वो किसके अकॉर्डिंग बनाए गए थे, ब्रिटिश जो सेना थी, अंग्रेजों की जो सेना थी उसके अकॉर्डिंग बनाए गए थे। ठीक है, इसके बाद क्या है, जैसे कि आप देखो हिल स्टेशन आप हमेशा पढ़ते हो शिमला, माउंट आबू भी काफ़ी फेमस है और दार्जिलिंग भी। शिमला जो है वो इसमें सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। ठीक है, तो शिमला जो है वो हमारे देश में एक राजधानी भी है, और ये किस राज्य की राजधानी है ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। ठीक है, शिमला किसकी राजधानी है आपको ये बताना है। तो ये जो शिमला शहर था ये, अ, पर्वतीय क्षेत्र था, क्षेत्र था जो जिसे हिल स्टेशन, हिल स्टेशन भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये, अ, कब बसाया गया था ये थोड़ा सा याद रखना, 1815 और 1816 के दौरान गोरखा युद्ध हुआ था वहाँ पे, उसी दौरान अंग्रेजों ने क्या करा था, ये बसाया था। दूसरा माउ-, माउंट आबू है, माउंट आबू है राजस्थान में। ठीक है, इसको राजस्थान का शिमला भी कहा जाता है। तो ये जो माउंट है, माउंट आबू है, ये जो पर्वतीय क्षेत्र है यानी कि ये जो हिल स्टेशन है, ये कब बसाया गया था, ये बसाया गया था 1818 में। ये थोड़ा सा हमें याद रखना है। अंग्रेज मराठा युद्ध हुआ था, उस दौरान क्या हुआ था, इसको बसाया गया था माउंट आबू को। इसके बाद है दार्जिलिंग। दार्जिलिंग कहाँ पे है ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, मैं आपको, आ, हिंट नहीं दूँगा, चलो आपको डायरेक्ट ढूंढना है दार्जिलिंग कहाँ पे है, कमेंट में लिखना है। 1835 में ये बना था। तो ये जो है ये हमारे क्या है, हिल स्टेशन है यानी पर्वतीय क्षेत्र है। होता क्या था भाई, अंग्रेज जो थे वो ऐसी ज-, जगह से थे, यानी वो जो ब्रिटेन से थे, ब्रिटेन का जो वातावरण था वो काफ़ी ठंडा था। यानी वहाँ पे क्या होता था कि ब्रिटेन में काफ़ी ठंडी जलवायु है और यहाँ पे भारत जो है ये एक ऐसा देश था, यहाँ पे गर्मी काफ़ी थी। तो अंग्रेज़ों को क्या होता था कि गर्मियों में काफ़ी मतलब उनको समस्या आती थी, वो बीमार भी हो जाते थे, बीमारी यहाँ पे हैजा मलेरिया जैसी बीमारियाँ फैलने का खतरा था, ठीक है। वो मतलब इस माहौल में रह पाना उनके लिए काफ़ी कठिन होता था। तो ऐस इसीलिए क्या करते थे वो हिल स्टेशनों को ज़्यादा मतलब अच्छा मानते थे। तो फौजियों को ठहराने के लिए उन और चौकसी के लिए जहाँ से वो चौकीदारी कर सकते हैं और दुश्मन पर हमला बोलने के लिए, <clears throat> इसलिए जो था ये महत्वपूर्ण स्थान था। और अंग्रेज जो थे वो हिल स्टेशन जैसे ठंडे इलाके इलाकों में अच्छे से रह पाते थे, क्योंकि वो जो रह, उनको आदत थी ठंडी जलवायु में रहने के लिए, रहने की। गर्मी में क्या होता था, हैजा मलेरिया जैसी बीमारियाँ थी, इनकी आशंका बढ़ जाती थी। ऐसे में क्या होता था, अपने आप को बचाने के लिए वो हिल स्टेशनों की तरफ आ जाते थे। यहाँ सैनिक जो थे वो विश्राम करते थे। यहाँ पे उनके लिए क्या था, सैनिटेरियम, यहाँ पे इनके लिए ये लगा लो आप कि यहाँ पे इलाज की भी व्यवस्था थी। यानी अगर सैनिकों को कुछ बीमारी हो जाती है, चोट लग जाती है, कोई समस्या आ जाती है, तो उनका इलाज भी यहाँ पे हिल स्टेशनों पे आसानी से हो जाता था। सारी सुविधाएँ थी, क्योंकि भाई जो ब्रिटिश थे वो अपनी सेना का बहुत ध्यान रखते थे। वायसराय जो थे, वायसराय क्या करते थे, अक्सर गर्मियों में आके हिल स्टेशनों में बस जाते थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि हिल स्टेशन जो था, यहाँ का माहौल ठंडा होता था, मौसम ठंडा था, सब कुछ अच्छा था यहाँ पे, और तो इसीलिए वो यहाँ पे आके बसते थे। रेलवे के आने से क्या हुआ था, हिल स्टेशन लोगों की पहुँच में आ गया। जब रेलवे आ गई हमारे देश में, रेल आ गई, उसके बाद ये जो हिल स्टेशन थे ये अब आम लोगों की पहुँच में भी आ गए, क्योंकि भाई आम लोग आसानी से बार बार यहाँ नहीं पहुँच सकते थे, लेकिन रेलवे के आने के बाद वो पहुँच सकते हैं यहाँ पे। तो अब क्या होते थे, यहाँ पे अक्सर लोगों का आना जाना लगा रहता था। वो क्या होते थे, सैर सपाटे के लिए यहाँ पे घूमने की के लिए यहाँ पे आते थे। आगे देखो, इसके बाद है ये अगला जो हमारा टॉपिक है वो ये है, ध्यान से देखो, नए शहरों में सामाजिक जीवन। ये भी आपकी बुक में अच्छे से आपको लिखा हुआ है, वहाँ से आपने पहले भी पढ़ा होगा, तो मैं आपको समझा देता हूँ क्या था कि इसमें ये पूछा गया कि जो शहर थे ना, नए नए शहर बन रहे थे, वहाँ पे लाइफ कैसी थी, जीवन कैसा था, सामाजिक जीवन वहाँ पे कैसा था, हमको ये बताना है। तो वहाँ की जो लाइफ थी, आपको पता ही है कि शहरों की जो ज़िंदगी होती है ना, वो काफ़ी भाग दौड़ वाली होती है, काफ़ी भाग दौड़ होती है यहाँ पे, भीड़ भाड़ वाली ज़िंदगी होती है। यहाँ पे क्या था कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गरीबी भी दिख जाती थी हमें, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा संपन्नता भी दिख जाती थी। यानी कि यहाँ पे बहुत गरीबी और बहुत संपन्नता दोनों एक साथ देखने को मिल जाती थी कि कुछ ऐसे लोग भी मिल जाएंगे जो कि बहुत ज़्यादा गरीब हैं, कुछ ऐसे लोग भी मिल जाएंगे जो काफ़ी ज़्यादा संपन्न हैं, यानी कि बहुत अच्छी फैमिली से हैं, काफ़ी पैसे वाले हैं, इस तरीके से। यातायात के यहाँ पे नए नए साधन थे। आपको पता होगा कि शहरों में जो साधन होते हैं वो हमेशा अच्छे होते हैं, जैसे घोड़ा गाड़ी, क्योंकि उस टाइम पे भाई ये सारी इन चीज़ों की बहुत वैल्यू थी, घोड़ा गाड़ी हो गए, तांगा वगैरह। और आपको पता होगा कि अंग्रेजों के टाइम पे ट्राम भी, रेलवे तो थी ही, लेकिन ट्राम भी था, तो ट्राम भी एक अच्छा यातायात का साधन था। तो अब क्वेश्चन बनता है कि भाई ट्राम क्या है? बंगाल वगैरह में उस टाइम पे ट्राम होती थी। तो आपने देखा होगा कि अक्सर फिल्मों में हम देखते हैं कि इस तरीके से सड़कों पे ट्रैक बिछा होता है, यानी पटरी होती है, लेकिन ये उस तरह की पटरियाँ नहीं होती रेलवे की तरह कि अलग बिछाई जाए, ये सड़कों पर ही होती है और इन पे कुछ दो तीन डब्बों की ट्राम चलाई जाती है जो देखने में रेल जैसी ही होती है, ठीक है, वो इस पे आती है। और उसके बाद क्या होता है, इस पे गाड़ियाँ भी ले जा सकते हैं, क्रॉस कर सकते हैं। बिल्कुल छोटा सा होता है यहाँ पे निशान, बिल्कुल रोड के लेवल के बराबर होता है, वो ट्राम होता है। हमारे देश में तो अब चलो इसका चलन इतना नहीं है, लेकिन जो दुनिया के बहुत सारे डेवलप देश हैं वहाँ पे आज भी ट्राम को बहुत अच्छे से यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये भी था। अब लोग क्या करते थे, शहर के केंद्र से दूर भी बस सकते थे। हाँ, कि जो यहाँ पे एक नई चीज़ की शुरुआत ये भी थी कि लोग क्या करते थे, अपने घरों से जाते थे, मान लो ये इनका घर है, घर से जाते थे काम करने के लिए किसी जगह पर। तो अब ये क्या थे, शहरों में होते थे रोजगार, शहरों में काम था, तो लोग शहर से दूर भी बस सकते थे। दूर कैसे बस सकते थे, वो ट्राम के जरिए काम करने जा सकते हैं, रेल के जरिए जा सकते हैं, या फिर उनको और भी साधन है, इस तरीके से वो जा सकते थे। अब लोग शहर के केंद्र से दूर भी बस सकते थे। टाउन हॉल, पार्क, सार्वजनिक पार्क, सिनेमा हॉल, ये सारी चीज़ें जो थी अंग्रेजों के द्वारा लाई गई थी। शहरों में नए सामाजिक समूह बनकर उभरे, बहुत सारे नए वर्ग आ गए, ठीक है, शहरों में। जैसे कि कई तरह के लोग आने लगे थे। इसमें हो जाएगा क्लर्क, क्लर्क हो गए, टीचर हो गए, वकील हो गए, डॉक्टर हो गए, इंजीनियर हो गए, ये सभी क्या होते थे, शहरों में आ जाते थे। और शहरों में औरतों के लिए बहुत अवसर थे, यानी मौके थे औरतों के लिए बहुत सारे। कैसे मौके थे, तो इसका कुछ उदाहरण दिखाता हूँ मैं आपको, आगे देखोगे। औरतें जो थी वो पत्र पत्रिकाओं, यानी पत्र पत्रिकाएं, आत्मकथाएं, पुस्तक आदि लिखती थी। इनको लिख कर वो अपने विचारों को क्या करती थी, अभिव्यक्त करती थी। यानी औरतों को मौके थे कि वो रा-, राइटिंग कर सकते हैं, लिख सकती हैं, पत्र पत्रिकाओं के द्वारा, आत्मकथाओं के द्वारा, पुस्तकों के द्वारा अपने आप को अभिव्यक्त कर सकती थी। ये मौके थे औरतों के लिए। लेकिन जो रूढ़िवादी व्यक्ति थे, क्वेश्चन आता है कि रूढ़िवादी कौन है? रूढ़िवादी जो वर्ड होता है वो किसके लिए यूज किया जाता है? ये ऐसे लोगों के लिए यूज किया जाता है जो पुराने लोग होते हैं, यानी जिनके पुराने विचार होते हैं। जैसे बूढ़े लोग होते हैं, अक्सर क्या होते हैं, वो कुछ बातों पर अड़े होते हैं कि कहते हैं नहीं भाई यही होना चाहिए, यानी जो पुरानी सोच वाले। जैसे आज के टाइम पे भी आपको कुछ लोग ऐसे मिल जाएंगे जो ये बोलते हैं कि लड़कियों को, महिलाओं को नहीं पढ़ाना चाहिए, ठीक है। ये एक रूढ़िवादी सोच है जो सम-, हमेशा से चलती आ रही है और वो वैसे ही सोचते हैं। तो जो रूढ़िवादी लोग थे उन्हें लगता था कि अगर औरतें पढ़ जाएंगी तो दुनिया को उलट कर रख देंगी, तो वो चाहते थे कि भाई औरतों को ना पढ़ाया जाए। लेकिन ऐसे में रूढ़िवादी व्यक्ति थे तो कुछ समाज सुधारक भी थे। समाज सुधारक लोग जो थे वो कहते थे कि नहीं भाई महिलाओं को तो पढ़ाना चाहिए, वो महिलाओं को पढ़ाने के पक्ष में थे। तो अलग-अलग तरह की विचारधाराएं थी शहरों में। समय के साथ साथ क्या हुआ, महिलाओं की स्थिति सार्वजनिक स्थानों में बढ़ने लगी। शुरू में क्या होता था, हमारा जो समाज है पितृसत्तात्मक समाज रहा है हमेशा से, तो महिलाओं को घर में चूल्हा चौका और ये घर पे खाना बनाना, घर की देखभाल करना, घर के कामों तक यहीं तक सीमित रखा जाता था, उनको बाहर नहीं लाया जाता था या बाहर उनको जाने नहीं दिया जाता था। लेकिन यहाँ शहरों में क्या था, शहरों में ऐसा नहीं था। शहरों में औरतों को बाहर सार्वजनिक स्थानों में जाकर काम करने की अनुमति दी। तो यानी कि जैसे वो नौकरानी का काम कर सकती हैं, फैक्ट्री मजदूर के रूप में काम कर सकती हैं, फैक्ट्रियों में भी महिलाओं की जरूरत थी। शिक्षिका यानी टीचर बन सकती हैं, फिल्म कलाकार यानी कि एक्ट्रेस बन के काम कर सकती थी। मेहनत कश जो गरीब लोग थे, जो मतलब मेहनती लोग थे और गरीब थे और कामगार मतलब जो मजदूर वगैरह थे, उन, उनका एक नया वर्ग उभरा। ये लोग क्या हो गए, गाँवों से शहरों की तरफ में आने लगे। क्यों आने लगे? ये आने लगे रोजगार की तलाश में, क्योंकि शहरों में इनको रोजगार मिलता था। लेकिन शहर की जो ज़िंदगी थी वो एक ऐसी ज़िंदगी थी जो इनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करती थी, यानी आकर्षित करती थी। शहर की जो लाइफ होती थी वो एक संघर्ष भरी ज़िंदगी होती थी, यानी बहुत संघर्ष था। यहाँ पे खाना महँगा था, ठीक है, ये सारी चीज़ें थी। यहाँ पे रहन सहन महँगा था। तो आप देखो यहाँ पे खाना महँगा था, यहाँ पे रिहाइश भी महँगी थी, यानी यहाँ पे रहना भी महँगा होता था, यहाँ पे रहना महँगा, महँगा था, ठीक है। यहाँ पे साधन थे तो लेकिन यहाँ पे पैसा भी ज़्यादा लगता था, लेकिन लोग क्या करते थे फिर भी यहाँ पे रहते थे। तो ये मैंने कम ही लिया है, ज़्यादा नहीं लिया। अगले जो, अ, अगला पा-, अगला पार्ट आएगा उसमें ज़्यादातर क्वेश्चन कवर करूँगा मैं। वीडियो कैसा लगा आपको आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइक ज़रूर, आप हमारी वीडियोस को लाइक कर दिया करें, सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, कमेंट करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को आगे बताएँ ताकि उनको भी हमारी वीडियो से फ़ायदा मिल सके। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और जो मैं कमेंट में, अ, आपसे कुछ कमेंट के लिए क्वेश्चन देता हूँ आप उन क्वेश्चनों को ज़रूर।